मुख्यमंत्री मनोहर लाल के विधानसभा क्षेत्र करनाल ने एक और उपलब्धि हासिल की है। आपको बता दें कि स्वच्छता के मामलों में बेहतर कदम उठाने के लिए 10 लाख से कम जनसंख्या वाले नगर निगम व नगर पालिकाओं में करनाल नगर निगम देश भर में चौथे स्थान पर आया है। आवासीय एवं शहरी मामले मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने इसकी आधिकारिक घोषणा की है। साथ ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से निगम आयुक्त को शुभकामनाएं दी हैं। इस उपलब्धि के लिए नगर निगम आयुक्त विक्रम ने सभी शहरवासियों को बधाई दी है। निगम आयुक्त ने मीडिया से रूबरू होते हुए बताया कि म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स यानी नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक नगरपालिका की कार्यक्षमता और उनके विकास व क्षमताओं की सीमा के बारे में बारीकी से बताता है। इसके माध्यम से नागरिक अपनी स्थानीय सरकार व प्रशासन को बेहतर ढंग से समझ सकते हैं, जो बदले में पारदर्शिता बनाता है और प्रमुख हितधारकों के बीच विश्वास पैदा करता है। आयुक्त ने बताया कि नई दिल्ली नगर निगम, तिरुपति व गांधीनगर के बाद करनाल नगर निगम को देश में चौथा रैंक हासिल हुआ है। निगम आयुक्त ने यह भी बताया कि करनाल नगर निगम ने पिछले तीन वर्षों से ओडीएफ प्लस प्लस सर्टिफिकेशन कायम रखा है और स्वच्छ सर्वेक्षण में भी लगातार सम्मानजनक रैंकिंग हासिल कर रहा है, जो अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। उन्होंने नागरिकों से अपील की कि इस उपलब्धि को भविष्य में भी बनाए रखें। आयुक्त ने कहा कि शहर को साफ सुथरा बनाए रखने, नागरिकों को बेहतर सुविधाएं मुहैया करवाने व उनके जीवन स्तर को आसान बनाने के लिए नगर निगम दिन रात प्रयासरत रहेगा।
काफ़ी गर्व की बात है अपना जो जिला है देश भर में फोर्थ रैंक पे आया है तो क्या कुछ कहना चाहेंगे?
जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि करनाल पूरे देश में चौथे नंबर पे आया है म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स पे, कि हमारी म्यूनसिपैलिटी किस तरीके से फंक्शन कर रही है। तो इसी के लिए मैं पूरे शहर के वासियों को बधाई देना चाहूँगा कि हमने माननीय मुख्यमंत्री जी की अगुवाई में अपने शहर को चौथे नंबर पे खड़ा किया है।
तो सर क्या कुछ रहता है इसमें और क्या प्रक्रिया रहती है, किस किस उसमें आया है जो अपना?
तो इसमें 20 पैरामीटर्स रहते हैं जो म्यूनसिपैलिटी को फंक्शन करने के पैरामीटर्स होते हैं, जैसे कि ट्रांसपेरेंसी हो गई, सैनिटेशन हो गया, पानी हो गया, सॉलिड वेस्ट हो गया, तो उसमें फाइनेंशियल पैरामीटर्स हो गए, एक्सपेंडिचर कैसा है, हमारी इनकम कैसी है, तो ये 20 पैरामीटर्स हैं इसमें टोटल।
तो सर और भी कई तरह के निगम की तरफ से सुविधाएँ दी गई है, जैसे जीपीएस सिस्टम हाल ही में हो या घर घर जाके जो है कूड़ा उठाना हो, उसके बारे में भी।
तो ये सारे पैरामीटर्स ही देखे गए हैं, जैसे इसमें कि जीपीएस जो हमारा एक आ, हमने एक सिस्टम लगाया था कि उससे जीपीएस के आगे जाके हमने जियो फेंसिंग लगाई थी ताकि हमें पता चल पाए कि कौन सा टिप्पर अपने एरिया में जा रहा है और कौन सा बाहर जा रहा है। तो वो भी एक इसमें पहलू था। और इसके अलावा बाकी जैसे घर घर टिपर्स जा रहे हैं, सभी घरों से कूड़ा उठाया जा रहा है, बल्कि अभी पिछले महीने ही हमने O D F plus plus की रैंकिंग फिर से हासिल की है। तो ये सारे पैरामीटर्स इसमें देखे गए थे।
तो क्या कहना चाहेंगे सर शहरवासियों को चौथे नंबर पे अपना जो शहर आया है जी?
तो मैं सभी शहरवासियों को बधाई देना चाहूँगा कि उन इस रैंकिंग को पाने में उन सभी का भी योगदान रहा है कि उन सभी ने शहर को साफ़ बनाने में और अच्छी तरीके से चलाने में मदद की है।
सर आगे के लिए और क्या कुछ रहेगा ताकि और ज़्यादा अच्छे अंक हासिल कर सके अपना जिला?
अभी जैसे कि हम चौथे नंबर पे हैं, हमारी कोशिश रहेगी कि अगले बार हम पहले स्थान पर रहें। इसमें भी अभी जैसे स्वच्छ सर्वेक्षण भी चल रहा है तो मैं सभी अभी जो हमारे करनाल के वासी हैं उन सभी से आग्रह करूंगा कि उसमें भी बढ़ चढ़ के भाग लें और अपने शहर को साफ बनाए रखने में मदद करें हमारी।
तो सर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए जो है घोषणा हुई अपने शहर की।
हाँ जी, माननीय मंत्री जी हरदीप सिंह पुरी जी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ये घोषणा करी रैंकिंग की।
ठीक।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।